जूटी दी कसमे तेरी जूटे देवादे सबी और स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में इस वीडियो में हम दर्सन के करियर के बारे में जानेंगे कि कैसे एक रियालिटी सो से उन्हों ने करोड़ों दिल पर राज करने का सफरते किया और जानेंगे उनकी पर्सनल लाइफ के बारे में बहुत सी इंट्रेस्टिंग बात है तो दर्सन के बारे में सब को जानने के लिए वीडियो के एंट तक चुड़े रहे दर्सन का जन्म 18 एक्टूबर 1994 को एहमदाबाद गुजरात में एक मिडल क्लास फैमिली में हुआ था दर्सन के पिता का नाम राजेंदर रावल है जो के पेसे से एक राइटर है और उनकी मा का नाम राजल रावल था जो एक हॉम मेकर थी वो अब इस दुनिया में नहीं है दर्सन पढ़ाई में कोई बहुत अच्छे नहीं थे फिर भी उनकी फैमिली वाले चाते थे कि वो सिंगर ना करके अच्छी तरह पढ़ाई लिखाई करें और अपना करियर इंजिनिरिंग फिल्ड में बनाएं लेकिन दर्सन में जब थोड़ी समझ आई तो उन्हें एसास हुआ कि उनकी आवाज बहुत अच्छी है और उन्हें सिंगर बनना चाहिए इसलिए दर्सन ने काफी कम उम्र से एक बड़ा सिंगर बनने का सपना देखना स्टार्ट कर दिया था दर्सन की स्कूली पढ़ाई एहमदाबाद के ही एक स्कूल से हुई थी और बच्चपन से ही उनका नम क्लास के सरारती बच्चों में लिया जाता था उनकी सरारतों की बज़े से कई बार उनकी घर पर सिकायतें भी आती थी पर पापा के समझाने का फर्क उन पर ज्यादा दिन नहीं रहता था लेकिन दर्सन के माइन में सिंगिंग में करियर बनाना ऐसा सैट था कि एक बार क्लास में जब उनके टीचर ने सभी बच्चों से पूछा कि तुम अपनी लाइफ में क्या बनना चाते हो तो सभी बच्चों ने अपने अपने ड्रीम बताए उस कलास में एक बच्चा था जिसने बोला था कि मुझे क्रिकेटर बनना है तो टीचर ने उससे पूछा कि क्या तुम सचन तेंदूर कर से अच्चे क्रिकेटर बन पाओगे तो उस बच्चे ने सर नीचे कर लिया वहीं दर्सन ने बोला कि मुझे सिंगर बनना है तो उनके टीचर ने बोला कि क्या तुम के सोर कुमार से अच्चे सिंगर बन पाओगे तो दर्सन ने बोला जी सर दरसन के जबाब से सिंगें के प्रते उनका जुनुन साफ नजर आ रहा था और नजर आ रहा था उनका खुद पर आत्म विश्वास आत्म विश्वास ही एक ऐसी चीज़ है जो आपको कभी कमजोर नहीं होने देती दरसन एक सरार्ती और मस्ती करने वाली चात्र थे पर वो अपनी सिंगें को लेकर हमेशा एकागरत रहे दरसन ने काफी कम उम्र में कविताइं लिखना शुरू कर दिया था उन्होंने काफी अच्छी अच्छी कविताइं लिखी फिर कुछ दिन बाद वो अपनी कविताइं कलास बगेरा में गाने लगे दरसन ने जब पहली बार स्कूल इवेंट में हिस्सा लिया तो उन्हें एक गुरूप सिंगिंग करनी थी वो सरारती थे इसलिए उन्हें पीछे खड़ा किया गया लोगों का ध्यान अपनी तरफ हींचने के लिए उन्होंने जोर जोर से सिंगिंग की दरसन के ऐसा करने पर उनके टीचर इसको लगा कि वो फिर कोई सरारत कर रहे हैं इसलिए उन्हें उस सिंगिंग गुरूप से भी निकाल दिया गया दरसन अपने स्कूल टाइम में सेल्फ रेस्पेक पर बिल्कुल भी आँच नहीं आने देते थे उन्होंने अपने स्कूल का एक किस्ता सेर करते हुए बताया कि जब वो एक बार अपने 11th का एक्जाम दे रहे थे तो उन्हें जादा कुछ नहीं आता था इसलिए वो कॉपी कर रहे थे उन्हें कॉपी करते हुए उनके टीचर ने पकड़ लिया पर आपको मुझे थपड नहीं मारना चाहिए था अब देखो मैं क्या करता हूँ दरसन ने स्कूल के बाहर 30-35 डड़के बुला लिये और इंतजार करने लगे कि कब उनके टीचर बाहर आए जब उनके टीचर ने स्कूल से बाहर देखा तो वो काफी डर गए में बोला कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था पर तब मुझे इतनी समझ नहीं थी जैसा कि हमने आपको बताये उन्हें पढ़ाई में इंट्रेस्ट नहीं था फिर भी अपने पेरेंट्स की बज़े से 12th के बाद वो इंजिनरिंग करने लगे लेकिन वहाँ वो ज्यादा टाइम तक नहीं रुक पाए कॉलेज में पेपर लिग करने की बज़े से उन्हें बाहर निकाल दिया गया इसके बाद उनके पापा को उनकी बहुत चिंता हुई और उनसे बात की और पूछा कि तुम क्लियर बताओ कि तुमें करना क्या है अपनी लाइफ में तो दर्शन ने बोला कि पापा आपसे मैं पहले भी बोल चुका हूँ मुझे सिंगर बनना है तो उनके पापा ने बोला इस फिल्ड में बहुत बीड है जरूरी नहीं कि तुमें सकसेज मिले क्या पता तुमारे कई साल बरबाद होने के बाद तुमें एसास हो कि मैं बहुत पीछे रह गया हूँ तो दर्शन ने बोला अगर मुझे कोई काम नहीं भी देगा तो भी मैं एक इंडिपेंडेंट आर्टिस्ट की तरह यूटूब पर सिंगिंग करता रहूँगा अपने कॉलिज टाइम में ही दर्शन ने यूटूब पर सिंगिंग करना स्टार्ट कर दिया था वो यूटूब पर कबर सौंग आया करते थे उन्होंने जब यूटूब पर अपना पहला कबर सौंग अपलोड किया था तो उनके व्यूज बहुत कम आये थे लेकिन उस वीडियो में 300 व्यूज पूरे होने पर उन्होंने अपने दोस्तों के साथ पार्टी की थी दर्शन बताते हैं कि वो 300 व्यूज भी मेरे और मेरे दोस्तों के ही थे शुरुआत में व्यूज बहुत कम आते पर मैंने कभी नेगेटिव नहीं सोचा यूटूब पर कुछ टाइम में उनके अच्छे खासे सब्सक्राइबर हो गई थे और उन्हें सोज के भी ओफर आने लगे थे इसलिए उन्होंने अपने पापा से बोला था कि अगर मुझे बॉलीवुन में गाने का मौगा नहीं मिल और घर से ही वो लाइब कंसल्ट और यूटूब सौंग गाते थे इन 6 महीनों में उन्होंने अपने पापा को इतना तो दिखा दिया था कि वो आगे जरूर जाएंगे क्योंकि उन्होंने एवेंट्स और यूटूब से इतना पैसा कमा लिया था कि वो अपनी फैमिली को ल इसलिए उन्होंने इन्वाइट करने वाले से बोल दिया कि मुझे रियाल्टी सो नहीं करना है लेकिन सामने से दर्सन को बोला गया कि एक बार सोच लो इस सो में आप अपना गाना भी गा सकते हैं और यहां सलेक्ट हुए तो तुमें बहुत पहँचान मिलेगी दर्सन उस तिन-चार महीनों के लिए गए हुए थे लेकिन यूएस पहुचने के दो महीने बाद ही उनका मुंबई से कॉल आ गया और बोला गया कि आप सौट लिस्ट हो चुके हैं मुंबई आकर ओडिशन दे दो यह सो था स्टार प्लस का इंडियास रोई स्टार दर्सन मुंबई जाने की तैयारी करने लगे तब ही उनके पापा ने बोला कि तुम एक ओडिशन के लिए यूएस से मुंबई जाओगे तुमें पता है न तुम जैसे हजारों बच्चे आते हैं ओडिशन देने जिसमें से कुछी को सलेक्ट किया जाता है दर्सन ने अपने पापा से बोला दर्सन मुंबई आ गये रियल्टी सो का ओडिशन देने उन्होंने ओडिशन दिया तो उनकी आवाज और संगीत की समझ जज़ेस को बहुत अच्छी लगी और उन्हें वहां सलेक्ट कर लिया गया इसके बाद वो टीवी पर भी आने लगे ये सो जैसे जैसे आगे बरता ज जा रहा था कुछ दिन बाद सो अपने अंतिम पड़ाव पर आ गया जिसमें 10 कंटेस्टेंट बचे थे उसमें दर्सन रावल भी एक नाम थे ओडियंस की बोटिंग में दर्सन को बहुत सपोर्ट किया गया था लेकिन उसी रियल्टी सो के दौरान दर्सन के पापा भी सपोर्ट करने लगे अपने पेरेंट से मिले इस सपोर्ट ने दर्सन को और भी ज्यादा स्ट्रॉंग बना दिया दर्सन इस सो को जीत तो न सके पर वह यहां टॉप रणर अप रहे जिसकी बज़ेसे उन्हें बहुत पेचान मिली बहुत से म्यूजिक डिरेक्टर बहुत स साथ काम करने का मौका जरूर मिलेगा पर ऐसा हुआ नहीं मुंबई में वो काम के लिए बहुत से लोगों के पास गए पर हर जगे से उन्हें निरासा ही मिली एक टाइम था जब दर्सन अपने यूट्यूब फैन फॉलोइंग से खुश थे पर रेयाल्टी सो में अच्छी परफॉमेंस के बाद उन्हें ये उम्मीद हो चुकी थी कि वो बहुत जल्द फिल्मों में गाती नजर आएंगे लेकिन उन्हें मौका नहीं मिल रह था जिसकी बज़े से उन्होंने थोड़ा साफ पीछे मुर कर देखा और सोचने लगे कि अगर कुछ दिन और काम नहीं म हिमेश ने बोला ठीक है कल तुम मेरे स्टूडियो आ जाओ दर्सन अगले दिन हिमेश के स्टूडियो गए तो हिमेश ने बोला उपर एक सौंग की रिकॉर्डिंग चर रही है जाओ उसे सुन लो और डब कर लो दर्सन उपर गए और चार-पांच लाइन रिकॉर्ड कर व हिमेश के साथ आने के बाद हिमेश ने उन्हें और भी काम दिये जिसकी बज़े से उन्होंने एहमदाबाद जाने का फैसला बदल लिया इसके बाद उन्हें बॉलिवोड में चौगारा खींच मेरी फोटो कमरिया एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा महरमा जैसे और भी कई फैमस सौंग में काम करने का मौका मिला दोस्तो बॉलिवोड से ज़्यादा पहचान उन्हें यूट्यूब से मिली साल 2014 में उन्होंने अपना पहला म्यूजिक एल्मम दिया था जो काफी पसंद किया गया था ये सौंग था पहली महबद पहली महबद है वो मेरी इसके 2015 में उन्होंने अब फिर से जब बारिस तेरे सिवा 2016 में आभी नवरात्री 2017 में ये बारिस एल्बम लॉंच की जिसका एक सौंग तेरा जिकर बहुत बाइरल हुगा और यहीं से वो एक के बाद एक सफलता की सीड़ी चड़ते चले गए आज टाइम वो है जब दर्चन का एक भी गाना रिलीज होता है तो वो यूटूब पर ट्रेंड जरूर कता है उनके सुपर हिट सौंग में से एक तरफा हवा बनके जुदाईया कास ऐसा होता बारिस लेते आना मुझे पीने दो उनके सबसे ज़्यादा सुने जाने वाले सौंग हैं दर्चन बोलते हैं के मे अरकल भी नहीं है कि दर्चन के पेरेंट्स उन्हें सिंगर नहीं बनने देना चाहते थे वो लोग बस दर्चन का सिक्योर फ्यूचर चाहते थे और हर पेरेंट्स अपने बच्चे के लिए ऐसा ही चाहते हैं लेकिन मैं कहना चाहूंगा कि अगर किसी बच्चे में नहीं होता, दरसन को अब फिलमों में भी कुछ रॉल अफर हुए है, पर अभी वो एक्टिंग में नहीं जाना चाते, हलाके वो अपने गानों में एक्टिंग करना पसंद करते हैं, पर बॉलीवर्ण में उन्हों ने ज़्यादा इंट्रेस्ट नहीं दिखाया है चलिए दोस्तों अब दर्सन के मारे में कुछ और इंट्रेस्टिंग बातें जान लेते हैं बहुत बार ऐसा हुआ है जब दर्सन ने कई सोंग गाने से मना कर दिया हो वो बोलते हैं मैं वही गाना पसंद करता हूँ जो मेरी आवाज को सूट करते हैं इस बात पर कई म्यूजिक डियरेक्टर बोलते हैं कि दर्सन में बहुत इगो है तो बहुत से लोग उनके इस तरह से सौंग सेलेक्शन को पसंद भी करते हैं दर्सन एक बहुत ही साइकिस्म के इंसान हैं दर्सन के स्कूल में उनके साथ पढ़ने वाले बोलते थे कि क्या तुम परिश रावल के रिष्टेदार हो तो दर्शन भी हां बोलते थे इसी का फायदा उठा कर वो कई दोस्तों से अपना काम भी करवा लेते थे अगर दर्शन सिंगर नहीं होते तो वो या तो फोटोग्राफर बनते या फिल्म एडिटर क्योंकि उन्हें एडिटिंग करना बहुत पसंद है दर्शन ने एक इंटर्व्य में अपने और अपने पापा के बारे में एक फणी किस्ता सेर करते हुए बताया कि जब मेरी थोड़ी थोड़ी बेर्ड आना स्टार्ट होई थी तो एक बार रात को दर्शन ने अपने पापा को अपने रूम में बुलाया और बोला पापा प्रॉब्लम है लगता है डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा ये सुनकर उनके पापा सहम गए और बोले क्या हुआ तो दर्शन बोले देखो मेरी डाड़ी के एक हिस्से में बाल नहीं आये है तो उनके पापा बोले चल भाग यहां से मुझे लगा पता नहीं क्या हुआ बात करें दर्शन के रेलेशन्सिप इस्टेटेस की तो वो फिलहाल सिंगल है और अभी तक उनकी लाइफ में ऐसा कोई नहीं आया जिसकी उन्हें तलास है दर्शन जब अपनी टीनेज में अपने पापा से बोलते थे के मुझे मुंबई जाना है तो उनके पापा मना कर देते थे और बोलते थे के साधी के बाद जाना क्योंकि उन्हें लगता था कि दर्शन बहुत सीधे हैं और अभी मेच्ची और भी नहीं है एक बार एहमदाबाद में ही हनी सिंग का एक सो था जिसमें दर्शन एक सो पचास रुपे का पास लेकर गए हुए थे पर वहाँ हनी सिंग आय और चले गए दर्शन पीछे खड़े थे उन्होंने एक कुर्शी उठा कर पटक दे और कुर्शी तूट गई जिसके बाद वहाँ सैकड़ों कुर्शी तोड़ी गई सकसेज होने के बाद दर्शन के पापा से किसी ने बोला कि जब मैं दर्शन के गाने सुनता हूँ तो मुझे उसमें दर्शन के मा की जलत दिखाई देती है दर्शन बोलती है कि ये मेरे लिए सबसे ब्यूटिफुल कॉंपलिमेंट रहा है बचपन में दर्शन रावल को अपना नाम बिल्कुल भी पसंद नहीं था उनका ये नाम उनकी बुगाने रखा था जब वो क्लास फिप्त में थे तो उन्होंने अपना नाम बदलकर राज रख लिया उस समय कुछ लोग उने राज तो कुछ लोग दर्शन कहा करते थे दीरे दीरे उनका नाम राज दर्शन हो गया जो उने और भी बेकार लगने लगा इसके बाद उन्होंने सबसे मना कर दिया कि अब उन्हें कोई राज न बोले अब वो दर्सन नाम से ही अपनी पहचान बनाएंगे दर्सन ने 5th क्लास से ही लिरिक्स और पोईम्स लिखना स्टार्ट कर दिया था और वो उन्हें गुनगुनाने भी लगे थे जब दर्सन का सुपरेट स्वांग तेरा जिकर आया था इस स्वांग के रिलीज होने के चार दिन बाद ही दर्सन ने अपनी मा को खो दिया उसी दोरान दर्सन के एक फैन ने दर्सन और उनकी मा का टैटू अपने हाथ पर बनवाया और उस पर लिखा था तेरा जिकर दर्शन ने जब उस फैन का ये फोटो देखा तो वो बहुत इंस्पार्ड हुए थे दर्शन रावल ने गिटार बजाना इंटरनेस से खुद ही सीख लिया था वो कभी इसकी ट्रेनिंग लेने क्लास नहीं गए दर्शन 2017 में Time of India द्वारा एहमदाबाद के Most Desirable Man चुने गए थे दर्शन की हाइट लगवग 5 feet 11 inch है और उनका Body Weight 72 kg है दर्शन ने अभी कुछ टाइम पहले एक्टिंग की ट्रेनिंग भी ली है पर वो बोलते हैं वो अभी एक्टिंग फिल्म में नहीं जाना चाहते और उन्होंने ट्रेनिंग अपने Songs में Acting के लिए ही ली है बाकि अभी उनका सारा Focus Singing पर ही रहेगा दोस्तों आपको क्या लगता है? दर्शन को क्या Acting फिल्म में भी आना चाहिए? हमें Comment करके ज़रूर बताएं दर्सन जब स्कूल और कॉलेज में थे तो उन्हें एक ही नजर में कई बार प्यार हुआ लेकिन वो इन मामलों में बहुत सरमेले स्वबाब के रहे हैं इसलिए उन्होंने किसी लड़की से जाकर बात नहीं की दर्सन को इंस्टाग्राम पर एक्टिव रहना बहुत पसंद है और अभी उनके इंस्टाग्राम पर लगवग 7 मिलियन फॉलोवर हो चुके हैं इंस्टाग्राम पर वो अकसर फोटोज, आईजी टीवी वीडियो और सौट वीडियो पोस्ट करते रहते हैं दर्सन के लिए कई लोग ये भी बोलते हैं कि उन्हें अपने गानों के लीरिक्स याद नहीं रहते दोस्तो दर्सन की कहानी किसी को भी मोटिवेट कर सकती है मेरा ये वीडियो दर्सन के कवर सिंगर से टॉप इंडिपेंडेंट सिंगर और बॉलिवोड प्लेबैक सिंगर बनने तक की पूरी कहानी पर रोशनी डालने का काम करेगा और अगर इस वीडियो से किसी को अपनी लाइब में कुछ करने की थोड़ी सी भी इंस्पिरेशन मिलती है तो ये हमारे लिए बहुत खुशी की बात होगी तो फ्रेंट्स ये थी लाइब स्टोरी दर्सन रावल की हमने इस वीडियो में दर्सन की कहानी को काफी करीब से जाना उम्मीद करता हूँ आप लोग इस वीडियो से रेलेट कर पाए होंगे बैसे तो दर्सन का आर्ट सौंग ही लाजबाब है पर आपका फैबरेट सौंग कौन सा है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही ये भी बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही हम प्रे करते हैं दर्सन अपनी लाइब में और भी बहुत कुछ अचीव करें और हमेशना खुज रहें उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो आण तक देखा है तो वीडियो पर अपना रिस्पोंस जरूर दें अची लगी तो लाइक करें, सेयर करें और कमेंट करें हम हर एक कमेंट पढ़ते हैं और हर एक कमेंट हमारे लिए बहुत बैल्यू रखती है पहले टेकनोलोजी कम थी, लोग कम बात करते थे, तब प्रॉब्लम्स कम थी ट्रस्ट इशूस की, हाला कि तब जादा होनी चाहिए थी अब डिजिटल लाइफ में जादा कनेक्टेड हैं, देख सकते हैं, वीडियो कॉल कर सकते हैं तेरी यारी उम्र सारे साथ है Happy Friendship Day to all of you आज मैं चाहता हूं आप लोग अपने अपने दोस्तों को कॉल करें और उनको खूब परशान करें मैं भी मेरे दोस्तों से आज मिलने वाला हूं, so I'm very excited for that So once again, a very very happy Friendship Day To all of you, God bless, take and spread love वीडियो एंड तक देखने के लिए थैंक्स हमारी हर अपडेट से जुड़े रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकोन प्रेस कर लें आपका कीमती समय देने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में